तो मेरे प्यारे लाडलों, एक बार फिर से आप सभी का आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल सब्जेक्ट स्टडी के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। और यहाँ पर आपके लिए लेकर आ गए हैं सत्तर में सत्तर पाने वाला बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। बहुत ज़्यादा वीडियो को भौकाली नहीं बनाना है, काम से मतलब है, बहुत ज़्यादा चिल्लाना नहीं है, आराम से पढ़ाई करिए। और मेरी गारंटी है, मैं आपको हर सब्जेक्ट में जितने नंबर का पूर्णांक होता है, भले यहाँ पे लिखा है सत्तर, लेकिन याद रखना कि मैं सत्तर में सत्तर की तैयारी कराऊंगा। कितने में? सत्तर में सत्तर की तैयारी। और आप कितना तैयार करते हो, ध्यान देना, आप कितना तैयार करते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन मेरी जो अपनी खुद की तैयारी है UP Board के लिए, वो सत्तर में सत्तर है, ठीक है। अच्छा, जिन बच्चों को और बेहतर करना है, जिस चीज़ से हम तैयारी करवाएंगे, अगर वही कंटेंट आपको मिल जाए तो कितना अच्छा रहेगा। तो ये आपको परचेज करना पड़ेगा हमारे ब्रह्मास्त्र पेपर को, ठीक है। ब्रह्मास्त्र जिन बच्चों को लेना है फटाफट से seven nine nine two zero eight seven three eight two पर कांटेक्ट करें। और यहाँ पर आपको एक सब्जेक्ट उनतीस रुपये मिलेगा और पांचों सब्जेक्ट एक साथ लेंगे तो पचास रुपये का डिस्काउंट हो जाएगा। मात्र निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। इस व्हाट्सअप नंबर पर पीडीएफ मिलेगा, ये आपको पहले से बता देना चाहते हैं। क्या मिलने वाला है? पीडीएफ। और इसमें मटेरियल क्या मिलेगा? इसमें आपको physics, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट वाला नोट्स मिलेगा। साथ ही साथ जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान देना, अब जो बोलने जा रहे हैं मेन इंपॉर्टेंट चीज़, वो P Y Q. P Y Q का मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ये आपको मिलेगा फाइव ईयर्स के, ठीक है। और फाइव ईयर्स के क्वेश्चन पेपर सातों सेट का पाँच साल का मिलेगा, याद रखना। कितने साल का? पाँच साल का। तो जिन बच्चों को लेना है इस नंबर पे कांटेक्ट करें। एक सब्जेक्ट लेना है तो आपको उनतीस रुपये मिल जाएंगे, पांचों सब्जेक्ट लेना है तो आपको निन्यानवे रुपये पचास रुपये के डिस्काउंट के साथ। जिस चीज़ से हम तैयारी आपको कराएंगे वही आप खरीद लो और पीडीएफ आपके व्हाट्सएप पे पहुंच जाएगा। अच्छी तैयारी आपकी, ये निन्यानवे रुपये आपके लिए कुछ नहीं है, बस आप तैयारी कर लीजिए। और मैं चाहता हूं कि आप सत्तर में सत्तर लाओ। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं मेरे भाई, ठीक है।
क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं और यहाँ पे बहुविकल्पी, अतिलघु उत्तरी, विस्तृत उत्तरी, हर तरीके के आपके क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, हर तरीके के, मैंने कहा हर टाइप के आपको क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। तो बहुविकल्पी प्रश्न पर आ जाते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन पर। एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता है, तो ये हमेशा रट्टा मार के याद रखना, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता है one point six, one point six into ten to the power minus ninety coulomb होता है। ठीक, बाकी ये जो सब लिखे हैं ये सारे ऑप्शन रॉन्ग हैं। ठीक है, कोई मतलब नहीं है। चलिए अगला, बाकी सोल्यूशन किया गया है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, सॉल्व भी किया गया है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनावेशित वस्तुओं में होती है। देखो अब इसको थोड़ा हम विधिवत बताते हैं अच्छे से, तो मेरे भाई ध्यान देना। देखो धनावेशित न्यूट्रॉनों की कमी होती है, इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है, प्रोटॉनों की कमी होती है, या फिर इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है। ठीक है, धनावेशित वस्तु किसी एलिमेंट पर कोई तत्व है, अगर उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाए, ध्यान देना, देखो हम आराम से पढ़ाएंगे, अगर आप थोड़ा स्पीड करना चाहते हैं तो ये रिकॉर्डेड फॉर्म में वीडियो डाल रहे हैं, आप one point one point five X पर करके थोड़ा वीडियो को और तेज कर लिया करें। ठीक है, क्योंकि मैं ज़्यादा अगर तेज़ बोलूँगा ना तो भड़बड़ाहट सी आवाज़ आएगी। एकदम शांत माइंड में पढ़िए, आराम से पढ़िए, बहुत जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा पढ़िए, अच्छा पढ़िए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आंसर तो ये है, बट ये कैसे होगा, तो ध्यान देना मेरे लाडलों। जैसे हम एक सोडियम ले लें, सोडियम, सोडियम का जो परमाणु क्रमांक होता है तेरह होता है। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो आठ तीन हो जाएगा। अब हमारा रूल क्या कहता है कि अगर किसके बाहरी कक्षा में पाँच से कम इलेक्ट्रॉन है तो उस इलेक्ट्रॉन को हम बाहर का रास्ता दिखा देते हैं, इसको बाहर कर देते हैं। ठीक है, तो ये सोडियम से जो है, सोडियम से ये बाहर का रास्ता दिखेगा, तीन इलेक्ट्रॉन को बाहर जब निकाल देंगे तो ये सोडियम पर आ जाएगा एन ए ट्रिपल प्लस।
यानी इलेक्ट्रॉनों को क्या कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं। इलेक्ट्रॉनों की कमी क्या हो रही है, कमी। पहले तेरह थे, जब तीन निकाल दिए तो कितने बचे, दस इलेक्ट्रॉन बचे। यानी इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है, इलेक्ट्रॉनों की होती है मेरे लाडलों कमी होती है, याद रखना। क्या होती है, कमी होती है, इस चीज पर ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे भाई, ये तो पूरा हाल है, वैसे तो मैं आपको बता दिया कॉन्सेप्ट क्या होता है, ठीक है। चलो, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट निम्न में से किसका मात्रक है? ध्यान देना, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ध्यान देना, एक electron volt, one electron volt is equal to one point six into ten to the power minus ninety coulomb. ये ना, ये होता है, देखो अगर आवेश लिखा होता तो आवेश कह सकते थे, लेकिन आवेश है नहीं, वेग है, विभव का भी नहीं होता है, कोणीय संवेग का भी नहीं होता है, तो ये जो आवेश है ऊर्जा के रूप में, ठीक है। यह क्या है, आवेश एक प्रकार की क्या है दोस्तों, यह ऊर्जा है। किसी वस्तु को ऊर्जा देना है, कोई वस्तु लेट गया है, ठंडी लग रही है, तो उसे रगड़ो, रगड़ोगे तो उसके अंदर एक घर्षण के कारण ऊर्जा उत्पन्न होगी। आवेशित करोगे, रगड़ोगे तो आवेशित हो जाएगा। तो ये जो है आवेश का मात्रा कूलाम होता है, तो ये जो आवेश को ऊर्जा में, ऊर्जा को आवेश में बदला जा सकता है, तो ये जो सही ऑप्शन होगा ऊर्जा, ठीक है। चलिए मेरे भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जरा ध्यान देना। अगला क्वेश्चन है, देखो, किसी आवेशित गोलीय चालक में वैद्युत क्षेत्र, किसी आवेशित कोई गोलीय चालक है, वैद्युत क्षेत्र, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन राइट है जरा ध्यान देना। गोले के भीतर शून्य होता है तथा गोले के बाहर भी शून्य होता है। अगर कोई गोलीय चालक है, अगर उसे आवेशित करोगे तो गोले के भीतर आवेश की मात्रा दोस्तों शून्य हो जाती है मेरे भाई, क्या हो जाती है, शून्य। कहाँ शून्य हो जाती है, गोले के भीतर आवेश की वैल्यू विद्युत क्षेत्र का मान शून्य होता है, ठीक है, और बाहर इसका आवेश होता है, ज्यादा दूर जाओगे तो कम हो जाएगा, पृष्ठ पर विभव का मान, आवेश का मान ज्यादा होगा। तो ये ऑप्शन तो गलत है, क्योंकि गोले के भीतर शून्य होता है और गोले के बाहर नहीं, गोले के केवल भीतर होता है, बाहर नहीं होता है, इसलिए पहला ऑप्शन गलत है। गोले के भीतर शून्य होता था, गोले के बाहर दूरी बढ़ाने के साथ घटता है, नहीं बढ़ेगा, ठीक है।
बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी ऑप्शन गलत है। गोले के भीतर शून्य होता है तथा गोले के बाहर दूरी के वर्ग के समान घटता है, ठीक है, यानी जैसे जैसे दूरी बढ़ाओगे वैसे वैसे घट जाएगा, ठीक। तो ये हमारा तीसरा ऑप्शन हो गया राइट। और अब जब तीसरा ही सही हो गया तो चौथा देखने की जरूरत नहीं है, हम यहाँ पे नहीं बात करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे भाई, आगे देखिएगा। हम्म, हम्म, चलिए आगे देखते हैं। हम्म, अगला क्वेश्चन है, देखो हर क्वेश्चन का सॉल्व भी है, आप देख सकते हैं अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, धातु के आवेशित गोले के, धातु के आवेशित गोले के पृष्ठ से गोले के अंदर केंद्र की ओर जाने पर वैद्युत क्षेत्र का मान होता है। ध्यान देना, कोई धातु है, धातु का गोला है, अभी जो पिछला क्वेश्चन था सेम उसी पैटर्न पर है। धातु के आवेशित गोले आवेशित कर देते हैं, चलो भाई साहब आवेशित हो गया, आराम से समझना, एक एक क्वेश्चन समझना कि board exam में रट्टा मार के जाओगे तो फंस जाओगे, ठीक। कंसेप्ट पकड़ो, क्योंकि आपको आगे भी तैयारी करनी है, आपको रेलवे की तैयारी करनी है, आपको बैंक एसएससी की करनी है, तो अभी आप केवल यहीं तक नहीं सीमित रहोगे, इसलिए कॉन्सेप्ट अभी से आप इसको तैयार रखिए। धातु के आवेशित गोले के पृष्ठ से, पृष्ठ से गोले के अंदर, मतलब अंदर चले जाओ, केंद्र की ओर जाने पर वैद्युत क्षेत्र का मान घटता है। क्या होता है? घटता है। ये तो भाई घटता है, चलो ठीक है। बढ़ता है ये तो गलत है, उतना ही रहता है ये भी गलत है, सब जगह शून्य होता है, ये करेक्ट है। क्योंकि देखो घटता है ये भी सही है, लेकिन ये ऑप्शन एक ऐसा ऑप्शन है जो कि इसको भी कम कर दे रहा है, इसको भी डाउन, इसका परसेंटेज अगर हंड्रेड है तो इसका परसेंटेज नाइन्टी डिग्री है, इसलिए है तो दोनों ऑप्शन सही, बट ये सबसे शुद्ध माना जाएगा क्योंकि गोले के अंदर सब जगह शून्य होगा। गोले के पृष्ठ के अंदर चाहे जिस पॉइंट पर जाओगे हर जगह शून्य होगा, घटेगा तो है ही है, लेकिन यहाँ पे शून्य हो जाएगा, इसलिए हम इस पॉइंट को मानेंगे। घटने का मतलब ये है कि इसके अंदर जैसे प्रवेश करोगे पूरी वैल्यू, आवेश की वैल्यू शून्य, क्षेत्र की वैल्यू शून्य हो जाएगी, इसलिए इस पॉइंट को हम राइट मानेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे मेरे लाडलो।
ध्यान देना, कंसेप्ट पकड़ो बस। क्या पकड़ोगे? कंसेप्ट की बात करो, ज्यादा रट्टा मारने की आपको जरूरत नहीं है। अगर कंसेप्ट पकड़े रहोगे तो याद रखना आपको कोई हिला नहीं सकता। चलिए, आवेशित खोखला गोला वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता। कोई आवेशित खोखला गोला है, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करता। किस पॉइंट पर? तो ये है किसी आंतरिक बिंदु पर आवेशित खोखला गोला वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं करेगा। यानी ये ऊपर पृष्ठ पर तो करेगा, लेकिन अंदर जाओगे तो ये आवेश उत्पन्न नहीं करेगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र का मान क्या हो जाता है? जीरो। पहला पॉइंट सही है। अब यहाँ पे किसी बाहरी बिंदु पर ये गलत है, ये सारे पॉइंट्स गलत हैं, बस यही पहला ऑप्शन हमारा राइट है, इसलिए यहीं पे रुक जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। हम्म, चलिए, विद्युत फ्लक्स का मात्रक होता है, ठीक है, बताओ मेरे लाडलो, विद्युत फ्लक्स का जो मात्रक होता है वो कौन सा होता है? देखिए आपके सामने ये प्रश्न है, ठीक है, ध्यान देना। विद्युत फ्लक्स का अगर मात्रक कहें तो इसका मात्रक होता है एसआई पद्धति में वेबर। क्या होता है? वेबर होता है, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा है किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाले पृष्ठ के लंबवत कुल रेखाओं की संख्या के उस पृष्ठ से बद्ध विद्युत फ्लक्स कहते हैं। वेबर होता है इसका मात्रक एसआई पद्धति में, ठीक है, लिख लो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ पे आ जाते हैं अधि लघु उत्तरी टाइप प्रश्न में। बहुत ही अच्छा खासा प्रश्न है, बिल्कुल एकदम कॉन्सेप्ट के साथ हम लोग बात करेंगे और किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप सभी बच्चों को आराम से पढ़िए, अच्छा पढ़िए, शानदार तरीके से पढ़िए। चलिए चलिए, किसी चालक को धनावेशित करने पर उसके द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई अगर चालक हम धनावेशित कर दें, ध्यान समझना, कोई चालक अगर धन आवेशित कर दें तो उसके द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखो द्रव्यमान घट जाएगा, क्योंकि धनावेशित करने पर चालक से कुछ इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएंगे। अब इस पॉइंट को कैसे समझें, देखो ध्यान से समझना। अभी मैंने एक सोडियम लिया था, सोडियम के बाहरी कोश में तीन इलेक्ट्रॉन थे और तीन इलेक्ट्रॉन जब निकाल दिए तो उस पे एन ए ट्रिपल प्लस आया था, एन ए ट्रिपल प्लस यानी किसी किसी धनावेशित चालक, कोई अगर हमारे पास धातु है उससे इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दोगे तो इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, ऑटोमेटिक द्रव्यमान घट जाएगा। यहाँ पूछ रहा है द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो मेरे लाडलों द्रव्यमान का मान क्या हो जाएगा, घट जाएगा। इस चीज को याद रखना, ठीक है। यहाँ लिखा है एम के एस पद्धति में निर्वात की वैद्युतशीलता की बीमा क्या है। जरा ध्यान देना, एम के एस पद्धति में निर्वात की विद्युतशीलता, देखो यहाँ पे कूलाम का नियम लगा हुआ है, ध्यान देना। यह बराबर होता है one upon four pi epsilon naught Q one into Q two बटे आर स्क्वायर. ये होता है ना मेरे लाडलों, होता है ना, सबको समझ में आ गया, बहुत ही शानदार। आगे बढ़ते हैं, ये जो एप्सिलॉन नॉट है इसी की हमें बीमा निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, इसको तिर्यक गुणा करके इधर कर देते हैं और ये जो एफ है इसके नीचे कर देते हैं। तो epsilon naught is equal to one upon four pi Q one into Q two बटे F into F into R square. ये तो अचर है, कोई मतलब नहीं है, इसे छोड़ दो। चलिए, ये आवेश का बीमा होता है ए टी, और चूंकि डबल आवेश है इसलिए ए स्क्वायर टी स्क्वायर हो जाएगा। बहुत ही शानदार। बल का बीमा क्या होता है, एम एल स्क्वायर टी के पावर, हाँ ध्यान देना, इसकी जो बीमा होती है एम एल टी के पावर माइनस टू होती है, और यहाँ पे जो दूरी का बीमा होता है एल स्क्वायर हो गया। बहुत ही शानदार। आगे बढ़ेंगे, ये यम ऊपर जाएगा तो यम के पावर हो जाएगा माइनस वन। यल कितनी बार है, एक यल यहाँ है, दो यल यहाँ है, ऊपर यल नहीं है तो यल के पावर तीन माइनस तीन हो जाएगा। टी देखो दो ऊपर है, दो माइनस में नीचे हैं, तो नीचे वाला जब ऊपर जाएगा तो ये भी प्लस में हो जाएगा, तो टी के पावर टू पहले से है, दो और आ जाएगा, टी के पावर फोर हो जाएगा। बहुत ही शानदार। आगे बढ़ेंगे, ये जो है ए के पावर टू ऑलरेडी है, यहाँ पे ए के पावर टू लिख देते हैं। बहुत बढ़िया। आगे आपका बीमा, यानी एम के एस पद्धति में निर्वात की वैद्युतशीलता की बीमा। और एक चीज और आपको बता दें, यहाँ पे पद्धति एम के एस पद्धति, सी जी एस पद्धति, एस आई पद्धति या पी एस पद्धति कोई मैटर नहीं करता, सबकी बीमा एक ही होती है। चाहे दुनिया का कोनो पद्धति ले लो, सबकी बीमा यही रहेगी। पद्धति पद्धति बदलने पर बीमा कभी बदलती नहीं है, इस चीज पर विशेष ध्यान देना मेरे लाडलों, ठीक है। ये देखो यहाँ पे अच्छे से सॉल्व भी किया गया है, मैं तो वहाँ पे कर दिया, बट ये सॉल्व भी है पहले से, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं, ठीक है। चलिए।
आगे की ओर बढ़ेंगे और वैद्युत द्विध्रुव के दो उदाहरण बताइए। वैद्युत द्विध्रुव, देखो वैद्युत द्विध्रुव माने के सी एल एन ए सी एल, ये क्या है? वैद्युत द्विध्रुव तो है ना, क्या है वैद्युत द्विध्रुव? जब दो समान किंतु विपरीत आवेश, दो समान K plus N A plus N A, ठीक है, के प्लस सी एल माइनस, ये है ना, एक प्लस देता है एक माइनस देता है। जब दो समान किंतु विपरीत आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर, यानी अगर के पॉजिटिव है और सी एल निगेटिव है तो इन दोनों को अल्प दूरी पर रखें, टू एल दूरी पर, यही तो है वैद्युत द्विध्रुव, यही तो है वैद्युत द्विध्रुव। तो इसके डिफिनीशन में हम कहेंगे दो समान किंतु विपरीत आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित होते हैं, तो इसी को हम वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं। और यहाँ पे दो एग्जाम्पल ये लिख सकते हैं आप, बाकी यहाँ पे देखो पहले से लिखा गया है, इससे हमसे मतलब नहीं है, ठीक है, हमें अपने से मतलब, मैं जो दे रहा हूँ वो देखो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, यदि दो आवेशित कणों के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाले बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ध्यान से समझना मेरे लाडलो, दो आवेशित कणों के बीच की दूरी आधी कर दे, क्या कर दिया जाए? आधी, यानी पहले दूरी देखिए, ये आवेश है अपने पास, एक Q1 है एक Q2 है, पहले दूरी R था, फिर क्या कर दिया जाए? आधी, तो कह रहे हैं उसके बल पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। जरा यहाँ देखो, पहले तो ये सूत्र है कूलाम के नियम से, यहाँ देखो अब उसके दूरी को क्या कर दे रहे हैं, ध्यान समझना, उसके दूरी को आधी कर दे रहे हैं, क्या कर दे रहे हैं? आधी, यानी आर बाई टू कर दे रहे हैं, तो जो बल है वो बदल जाएगा, एफ डैश हो जाएगा, एफ डैश। चलिए बहुत ही शानदार, हम लोग अपने से सॉल्व करते हैं, ध्यान से समझना, हम लोग अपने से सॉल्व करते हैं। देखो पहले पहले अपने से सॉल्व करेंगे और अच्छे से समझेंगे। कोई एक बिंदु ए है, कोई एक बिंदु बी है, इसके बीच की दूरी आर है। यहां पर जो आवेश है वो Q1 है और यहां पर जो आवेश है Q2 है, ठीक है, क्लियर है। इसके बीच ये पॉजिटिव कर देते हैं, ये निगेटिव कर देते हैं। अब इनके बीच जो लगने वाला बल है वो आकर्षण बल होगा। अब दोनों पे प्लस भी रख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रतिकर्षण बल लगेगा, लेकिन बल जरूर लगेगा। तो यहाँ पर कूलाम का नियम अगर लगा दें, ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कूलाम के नियम से।
कूलाम के नियम से अगर बात करें, ठीक है, तो यह बराबर K into Q one into Q two upon R square, ये हो जाएगा समीकरण एक। अब बात दिमाग में आ रही होगी कि सर यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे निगेटिव है तो आपने निगेटिव क्यों नहीं लिखा। निगेटिव ये बता रहा है कि इसमें कौन सा बल लग रहा है, बट यहाँ पे चिन्ह हमें लिखना नहीं है, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। अब इसको दूरी को आधी कर दे रहे हैं, दूरी को क्या कर देंगे, आधी। आवेश सेम रहेगा, Q1 और Q2 ही रहेगा मेरे लाडलों, लेकिन ये जो है दूरी आधी कर दे रहे हैं, तो जहां ये R है वहां R by two कर देंगे, तो इसके बीच लगने वाला आकर्षण बल है, बल बदल जाएगा, F डैश हो जाता है। तो जहां F है वहां F डैश कर देते हैं, K के स्थान पे K ही रहेगा, Q1 Q2 ही रहेगा, Q1 Q2 ही रहेगा और R बट्टे दो कर देते हैं, ठीक है। इसे हल करेंगे तो K into Q one into Q two बटे आर स्क्वायर और दो का स्क्वायर करेंगे चार, चार ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा K into Q one into Q two by R square और इंटू यहाँ पे फोर, ठीक है। अभी आपने देखा कि जो कूलाम का नियम मैंने बताया था, एफ बराबर K into Q one Q two by R square, तो इसके स्थान पे आप लिख सकते हो एफ। और पहले से जब दूरी आधी कर दिए तो बल एफ डैश मिला था, एफ डैश, एफ डैश बराबर में लिख लेते हैं लेफ्ट साइड में, इसके स्थान पे लिखेंगे एफ और यहाँ हो जाएगा फोर, यानी जब दूरी आधी कर देंगे तो बल पहले का चार गुना हो जाएगा, कई गुना, फोर एफ, चार गुना बल लगने लगेगा। दूरी आधी कर देंगे तो लगने वाला जो दोनों आवेशों के बीच बल है चार गुना बढ़ जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहां तक इसमें हम यहीं तक क्वेश्चन करते हैं, वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो इसलिए यहीं पे ब्रेक करते हैं। इसके आगे का जो क्वेश्चन है, ठीक है, वो अगले वीडियो आपसे मिलेगा और अगले वीडियो आपको ये कंप्लीट कर देंगे, ठीक है, तैयारी करिएगा। और जिन बच्चों को ब्रह्मास्त्र पेपर लेना है वो अभी मैंने बताया है, seven nine nine two zero eight seven three eight two पर कंटेक्ट करें। नाइन्टी फाइव परसेंट इस क्वेश्चन में जरूर फंसेगा, सत्तर में सत्तर वाला बिल्कुल तैयारी करा रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल एकदम एक सब्जेक्ट लेंगे तो उनतीस रुपये मिलेगा, अगर पांचों सब्जेक्ट एक साथ लेना है तो आप निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। जिन बच्चों को लेना है seven nine nine two zero eight seven three eight two पर कंटेक्ट करें, ठीक है।